नमस्ते डियर Viewers, आज के इस वीडियो में हम लोग एक एप्लीकेशन लेने वाले हैं फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics का। ओके, क्वेश्चन के फॉर्म में इसको डिस्कस करेंगे। मेरे प्यारे Viewers, पिछली कुछ वीडियोस में हम लोगों ने फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics के कुछ एप्लीकेशंस पर चर्चा की है। जैसे कि हम लोगों ने जब फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics को Melting Process और Boiling Process पर अप्लाई किया तो क्या रिजल्ट्स मिला, इसे हम लोगों ने देखा। उसी प्रकार जब हम लोग फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics को Isothermal और Isochoric Process पर अप्लाई किया तो तब हम लोगों ने देखा भैया क्या रिजल्ट मिल रहा है। उसी प्रकार जो relation ऑब्टेन करते हैं हम लोग Cp और Cv के बीच, ये भी एक प्रकार से कहिए तो फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics के एप्लीकेशन का, एप्लीकेशन का ही हिस्सा है, है ना, क्योंकि पूरे डेरिवेशन में फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics का प्रयोग करते हैं हम लोग, है ना। उसी प्रकार आज जो क्वेश्चन हम लोग लिए हैं कि so that in an adiabatic process cooling is produced, ये भी एक प्रकार से फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics का ही एप्लीकेशन है, क्योंकि हम लोग इसको फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics की मदद से ही शो करने वाले हैं। ठीक है, जैसा कि हम लोगों ने लिखा है coolingproducedinadiabaticprocess, ये भी एक प्रकार से एप्लीकेशन में ही आता है फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics के। और एक और इसमें टॉपिक बचा हुआ है, that is equation of adiabatic process. Adiabatic process का जो इक्वेशन ऑब्टेन किया जाता है वो भी फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics की मदद से किया जाता है, वो हम लोग आने वाले वीडियो में करेंगे। ओके, सो चलिए ये जो क्वेश्चन है इसको हम लोग थोड़ा सा देखते हैं और समझने का कोशिश करते हैं कि कैसे भैया Adiabatic Process में जो है कूलिंग प्रोड्यूस हो रहा है। ओके, कैसे, ठीक है, तो इसके लिए हम लोगों ने यहाँ पर एक सेटअप ले लिया। भैया मान लीजिए ये कोई सिलेंडर है, कैसा सिलेंडर, इसका वॉल्स इंसुलेटेड है, है ना, क्योंकि Adiabatic Process यहाँ पर होना है, है ना, तो ऑब्वियस सी बात है Adiabatic Process के केस में सिस्टम में ना तो कोई हीट एंटर करेगा, ना ही सिस्टम से कोई हीट लीव करेगा, आप भी जान रहे हो, है ना। इसलिए हम लोगों ने क्या किया है, यहाँ ये जो सिलेंडर लिया है ये क्या है, इंसुलेटेड सिलेंडर है, ठीक है, इंसुलेटेड वॉल्स है इस सिलेंडर का। और यहाँ पर इस सिलेंडर में एक पिस्टन क्या है, फिटेड है। ये पिस्टन क्या है, फ्रिक्शनलेस, वेटलेस और इसका, और ये भी इंसुलेटेड है, ठीक है, इंसुलेटिंग वॉल्स है इस पिस्टन का भी, ताकि सिस्टम में कहीं पर भी, है ना, लूप होल ना हो जिससे कि कोई हीट एंटर कर जाए। ओके, और यहाँ पर अंदर में गैस इनक्लोज्ड है, एक प्रकार से सिस्टम जो है, है ना, जिसको सिस्टम कह रहे हैं हम लोग गैस को, ठीक है, वो यहाँ पर इनक्लोज्ड है इस सिलेंडर में। ओके, अब यहाँ पर मान लीजिए कोई एक इंस्टेंट है, किसी एक इंस्टेंट ऑफ टाइम में ये जो गैस है इसका जो प्रेशर है वो है P, इसका जो वॉल्यूम है वो है V और इसका जो टेम्परेचर है वो है T। Okay, किसी एक इंस्टेंट में इसका प्रेशर को P ले लिए हम लोग, यहाँ पर जो गैस इनक्लोज्ड है, ओके, इसका वॉल्यूम को V ले लिए, इसका टेम्परेचर को T ले लिए। ओके, now अब चूँकि यहाँ पर ये क्या है, एक प्रकार से आप कहो तो Adiabatic process हो रहा है, है ना, तो ना तो सिस्टम में कोई हीट एंटर करेगा ना ही लीव करेगा, है ना। तो हीट जब देंगे नहीं सिस्टम को तो किस कोई वर्क डन या फिर कुछ तो यहाँ पर होगा नहीं। तो इसके लिए हम लोग यहाँ पर ये कर सकते हैं कि या तो इस पिस्टन को नीचे दबा दे, है ना, जिससे गैस कंप्रेस हो, या फिर हम लोग इस पिस्टन को ऊपर थोड़ा सा घसका दे ताकि गैस एक्सपेंड हो, है ना। सो हम लोग क्या करेंगे, ये जो पिस्टन है इसको हल्का सा ऊपर ले जाएंगे, जिससे कि क्या होगा, ये गैस अडायबेटिकली एक्सपेंड करेगा। कैसे एक्सपेंड करेगा? अडायबेटिकली। अडायबेटिकली एक्सपेंड करने का मतलब, मतलब ये एक्सपेंड तो करेगा लेकिन इस प्रकार से कि ये ना तो कोई हीट बाहर से ले ना ही कोई हीट ये दे, है ना, मतलब ये हीट लॉस नहीं करेगा किसी भी प्रकार का। ओके, समझ में आ रहा? अब चूंकि मेरे प्यारे Viewers, है ना, हम लोगों ने क्या किया, पिस्टन को ऊपर कर दिया है, गैस एक्सपेंड कर चुका है, ठीक है। तो यहां पर कुछ ना कुछ टेम्परेचर में बदलाव आएगा, है ना, कुछ ना कुछ टेम्परेचर में बदलाव आएगा। देखिए एडायबेटिक एक्सपेंशन हो रहा है, है ना, मतलब है कि ना तो ये कोई हीट ले रहा ना कोई हीट दे रहा है, एडायबेटिक एक्सपेंशन हो रहा है, लेकिन यहाँ पर कुछ ना कुछ टेम्परेचर ये लॉस करेगा, क्योंकि इसका वॉल्यूम बढ़ रहा है, है ना। और टेम्परेचर आप ऐसा कह सकते हो लॉस नहीं करेगा, मतलब टेम्परेचर डिक्रीज करेगा। ओके, सो बेसिकली हमें क्या करना होगा, ऐसा लिखना होगा कि भैया let change in temperature, okay, है ना, टेम्परेचर में जो चेंज हुआ चलिए उसको dt मान ले लेते है ना, मान लेते हैं, ठीक। अब according to first law of thermodynamics, according to first law of thermodynamics, okay, first law of thermodynamics के अकॉर्डिंग हमें पता है dQ जो है ये इक्वल होता है आपका du प्लस dW से, है ना। dQ क्या है, ये स्मॉल अमाउंट ऑफ हीट है जो सिस्टम को दिया जाता है। du क्या है, चेंज इन इंटरनल एनर्जी है, और dW जो है small amount of work done है एक्सटर्नल प्रेशर के अगेंस्ट। अब चूंकि ये जो प्रोसेस है ये Adiabatic Process है, इसमें ना तो हीट ले रहे हैं भैया ना ही हीट दे रहे हैं, तो dQ का वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। dQ is equal to zero, so above equation क्या हो जाएगा, du plus dW is equal to zero. समझ पा रहे होंगे। यहाँ देखिए, अब चूंकि ये जो dW है, है ना, ये एक्सटर्नल प्रेशर के अगेंस्ट वर्क डन है, तो आप इसे कुछ इस प्रकार से भी लिख सकते हो PdV के फॉर्म में। So you can write it as du plus PdV is equal to zero, ठीक। अब मेरे प्यारे Viewers, पिछले वीडियो में जब हम लोगों ने स्पेसिफिक हीट्स की चर्चा की थी, वहां पर हम लोगों ने देखा था कि जो आपका Cv होता है ये इक्वल होता है आपका du by dt से, मतलब है कि rate of change of internal energy से जो Cv है ये इक्वल होता है, है ना। सो इसकी मदद से हम लोग du का वैल्यू ले सकते हैं, that is Cv dt। Okay, so यहां पर आप क्या करो, du के जगह पर लिख दो Cv dt plus PdV is equal to zero, that is Cv dt is equal to minus PdV और dt is equal to minus PdV by Cv, ठीक। यहाँ पर आप देखो dt जो चेंज इन टेम्परेचर है इसका वैल्यू आपको क्या मिल रहा है, नेगेटिव में मिल रहा है, है ना। इसका वैल्यू क्या मिल रहा है, नेगेटिव में मिल रहा है। अब ये नेगेटिव वैल्यू हमें क्या शो कर रहा है, हमें ये नेगेटिव वैल्यू ये शो कर रहा है कि भाई यहाँ पर जब ये गैस एक्सपेंड किया, जैसे ही हम लोगों ने पिस्टन को ऊपर ले, ले, ले गए हम लोग, है ना, क्या हुआ, गैस एक्सपेंड किया, गैस का टेम्परेचर थोड़ा डिक्रीज किया, है ना, टेम्परेचर डिक्रीज किया तो ऑब्वियस सी बात है कुछ कूलिंग प्रोड्यूस हुआ, है ना। तो कुछ इस प्रकार से हम लोग जो है ये शो कर सकते हैं कि Adiabatic Process में कूलिंग प्रोड्यूस होता है, है ना, एक और, हाँ, by using first law of thermodynamics, okay. और ये एक प्रकार से एप्लीकेशन है चूंकि हम लोग फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक का यहाँ प्रयोग कर रहे हैं, ओके। चूंकि यहाँ पर ये जो dt है ये नेगेटिव में आ रहा है, है ना, नेगेटिव का मतलब ही है भैया कुछ ना कुछ कूलिंग यहाँ पर प्रोड्यूस होगा, ओके। सो आशा है आप ये चीज़ समझ पाए होंगे, है ना, कि क्यों Adiabatic Process में कूलिंग प्रोड्यूस हो पा रहा है, है ना, है ना, और इसको फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक की मदद से हम लोग शो कर सकते हैं, ओके। हम लोगों ने पिछले वीडियो में देखा था कि Melting Process और Boiling Process पर अप्लाई करते हैं फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक तो क्या होता है, है ना। इन सबको अगर आप देखना चाहते हो तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से देख पाओगे, ओके।